नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे least count of top measuring instrument. जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनको हम यूज करते हैं उनका लीस्ट काउंट क्या होता है, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। लीस्ट काउंट हम जाने उससे पहले हम बात कर लेते हैं थोड़ा यूनिट कन्वर्जन के बारे में, ताकि हमको समझने में आसानी हो जाएगी। जैसा कि हम लोग जानते हैं एक मीटर में होता है सौ सेंटीमीटर बराबर एक हज़ार एम एम होता है। वैसे ही अगर हम एम एम को माइक्रोन में कन्वर्ट करें तो एक एम एम में होता है एक हज़ार माइक्रोन, तो वहीं आपका zero point one M M में हो जाएगा सौ micron, zero point zero M M में हो जाएगा दस माइक्रोन और zero point zero zero one M M में हो जाएगा एक माइक्रोन। तो इस तरह से हम जो भी लीस्ट काउंट देखेंगे, तो इस तरह से जो भी हम लीस्ट काउंट देखेंगे उनको हम माइक्रोन में भी समझेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। जो सबसे पहला हमारा इंस्ट्रूमेंट है वो है मैनुअल verniercaliper, जिसको हम मैकेनिकल verniercaliper भी बोलते हैं। इसका लीस्ट काउंट होता है zero point zero two M M, जिसको हम अगर माइक्रोन में कन्वर्ट करें तो ये हमारा आता है बीस माइक्रोन। तो ये आपको याद रखना है। एक अलग वीडियो हम बनाएंगे, उसमें हम डिस्कस करेंगे कैसे हम मैनुअल micrometer और मैनुअल verniercaliper का लीस्ट काउंट फाइंड करते हैं। फिलहाल अभी हम यहाँ पे लीस्ट काउंट केवल जानते हैं। जो हमारा अगला मेजरिंग डिवाइस है वो है डिजिटल verniercaliper. इसका लीस्ट काउंट होता है आपका zero point zero one M M. Micron में अगर कन्वर्ट करें तो ये हमारा आता है दस माइक्रोन। तो ये मिनिमम जो है दस माइक्रोन मेजर कर सकता है डिजिटल verniercaliper. अगला जो हमारा डिवाइस है मैनुअल micrometer या मैकेनिकल micrometer. इसका जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है zero point zero one M M, जिसको हम माइक्रोन में कहते हैं दस माइक्रोन। वहीं अगर हम डिजिटल micrometer की बात करें तो इसका लीस्ट काउंट होता है zero point zero zero one M M, जिसको हम एक माइक्रोन कह सकते हैं। तो ये होता है डिजिटल micrometer का लीस्ट काउंट। अगर हम बात करें हाइट गेज की, उसमें अगर हम बात करें मैनुअल हाइट गेज की तो उसका लीस्ट काउंट होता है zero point zero two M M यानी ट्वेंटी माइक्रोन। ये आप देख सकते हैं, ये आपके सामने जो है मैनुअल हाइट गेज है, इसका लीस्ट काउंट होता है zero point zero two M M. अगली जो हमारी डिवाइस है वो है डिजिटल हाइट गेज। अभी हमने मैनुअल हाइट गेज देखा, ये है डिजिटल हाइट गेज। यहाँ पे आपको एक डिस्प्ले देखने को मिलेगा, यहाँ पे फोटो उतनी क्लियर नहीं है। तो इसका जो लीस्ट काउंट होता है डिजिटल हाइट गेज का zero point zero one M M होता है, यानी दस माइक्रोन। मैनुअल वाले का होता है बीस माइक्रोन और डिजिटल वाले का होता है दस माइक्रोन। तो ये आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं प्रोफाइल प्रोजेक्टर का लीस्ट काउंट कितना होता है। तो प्रोफाइल प्रोजेक्टर का लीस्ट काउंट होता है zero point zero zero one M M, यानी ये जो है दशमलव के तीन स्थान बाद तक जो है यहाँ पे हमको ये डायमेंशन बताता है। तो इसका लीस्ट काउंट होता है zero point zero zero one M M यानी कि एक माइक्रोन।
जी, जो कि होता है डिजिटल micrometer का भी। अगर हम बात करें रफनेस टेस्टर का कितना leastcount होता है, तो इसका leastcount होता है एक माइक्रोन, यानी zero point zero zero one M M. तो ये आपको याद रखना है। अगली जो हमारी मेजरिंग डिवाइस है वो है कोटिंग थिकनेस टेस्टर। इसका जो leastcount होता है वो होता है zero point zero zero one M M, यानी कि एक माइक्रोन। तो एक माइक्रोन की ये जो है कोटिंग मेजर कर सकती है। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, stay learning, peace out.